Hello guys, welcome back to this channel. So friends, Indian market में फिफ्टींथ अप्रैल को आपको Realme P1 5G smartphone देखने को मिल जाएगा और इसकी प्राइस इंडियन मार्केट में अंडर फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ होने वाली है। और इस पर फ्रेंड्स हमने ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो बना दिया है जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। लेकिन फ्रेंड्स realme P1 smartphone के अलावा इंडियन मार्केट में realme का ही realme 12 5G smartphone आता है जो कि आपको सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ का देखने को मिलेगा। सो आज के इस वीडियो में दोनों स्मार्टफोन का कंपेरिजन करने वाले हैं एंड let's see guys दोनों स्मार्टफोन में आपको क्या कुछ डिफरेंस देखने को मिलेंगे। सो वीडियो पसंद आए लाइक जरूर कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर लो डेली ऐसे ही स्मार्टफोन से रिलेटेड वीडियोस पाते रहने के लिए। सबसे पहले दोस्तों बिल्ड क्वालिटी, डिजाइन वगैरह के बारे में बात करें तो realme P1 smartphone का अगर आप डिजाइन देखोगे तो फ्रेंड्स ये realme 12 5G smartphone जैसा ही देखने को मिलता है। ओनली इसमें आपको कलर्स डिफरेंट देखने को मिलेंगे। सो डिजाइन वाइज दोनों स्मार्टफोन में कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। इवन आपको बिल्ड क्वालिटी भी सेम देखने को मिलेगी because दोनों स्मार्टफोन में प्लास्टिक बैक और प्लास्टिक फ्रेम देखने को मिल जाता है और दोनों स्मार्टफोन फ्रेंड्स आपको ऑलमोस्ट सेम डायमेंशन पर देखने को मिलेंगे। स्पेसिफिकेशन की बात करें तो गाइज realme 12 5G smartphone seventeen thousand rupees का आता है, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर आपको six point seven two inches का full H D plus I P S L C D panel देखने को मिलता है जिसमें one twenty hertz higher screen refresh nine fifty nits की पीक ब्राइटनेस का सपोर्ट मिलता है। लेकिन फ्रेंड्स इससे कम प्राइस के अंदर realme P1 smartphone आपको सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस का full H D plus AMOLED panel offer करेगा। और यहाँ पर आपको अगेन आपको फ्लैट डिस्प्ले देखने को मिलेगी जहाँ पर चिन का साइज काफ़ी एवरेज देखने को मिल जाएगा। एंड अगेन गाइस स्मार्टफोन में वन ट्वेंटी हर्ट्ज की हायर स्क्रीन रिफ्रेश रेट का सपोर्ट भी दिया जाएगा। इवन यहाँ पर ten bit colours H D R ten का सपोर्ट भी मिलेगा और टू थाउजेंड नीट्स की पीक ब्राइटनेस आने वाली है। तो आउटडोर कंडीशन में डेफिनेटली स्मार्टफोन में आपको विजिबिलिटी इंसेन देखने को मिलेगी। सो नो डाउट डिस्प्ले आपको realme P1 smartphone में ग्रेट देखने को मिलेगी अगर आप स्मार्टफोन के प्राइस सेगमेंट को कंसीडर करोगे। सेकंड बात करें परफॉर्मेंस की तो गाइज realme 12 5G smartphone में MediaTek Dimensity sixty one hundred plus chipset देखने को मिलता है जो कि सिक्स नैनोमीटर फैब्रिकेशन पर बेस्ड है और इसके बेंचमार्क स्कोर आपको फोर लाख थर्टी थाउजेंड तक देखने को मिलेंगे। सो परफॉर्मेंस यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डिसेंट देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर L P D D R four X RAM U F S two point two storage का सपोर्ट दिया गया है। लेकिन फ्रेंड्स इंटरेस्टिंग बात यह है कि realme P1 smartphone में आपको काफ़ी कम प्राइस के अंदर MediaTek Dimensity seven thousand fifty processor देखने को मिलेगा जो कि सिक्स नैनोमीटर फैब्रिकेशन पर बेस्ड है और इसके बेंचमार्क स्कोर की बात करें तो ये हमें फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड तक देखने को मिलते हैं। सो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस डेफिनेटली काफ़ी क्रेजी देखने को मिलेगी। और स्मार्टफोन में फ्रेंड्स आपको L P D D R four X RAM U F S two point two storage मिलेगी और दोनों smartphone out the box Android fourteen पर आते हैं जहां पर आपको दो साल के मेजर ओ एस अपडेट्स भी दिए जाएंगे। कैमरा के बारे में बात करें तो गाइज realme 12 5G smartphone में हंड्रेड एंड एट मेगापिक्सल का मेन कैमरा आता है जहां पर फ्रेंड्स आपको ओ I S का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा। एंड ऑफकोर्स इसमें सेकंड टू मेगापिक्सल का यूजलेस सेंसर दिया गया है। और स्मार्टफोन के रियर कैमरा से फ्रेंड्स आप फुल एच डी थर्टी एफ तक मैक्स वीडियो शूट कर सकते हो। लेकिन फ्रेंड्स इंटरेस्टिंग बात यह है कि आपको realme P1 smartphone में रियर साइड पे 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिलेगा, जहां पर आपको ओ I S definitely नहीं मिलेगा, लेकिन टू प्लस टू मेगापिक्सल के दो एक्स्ट्रा सेंसर भी दिए जाएंगे। और स्मार्टफोन के रियर कैमरा से आप फोर के थर्टी एफ पी एस तक मैक्स वीडियो शूट भी कर पाओगे। सो नो डाउट यहाँ पर आपको कैमरा क्वालिटी ज़्यादा बेटर देखने को मिलेगी। बाकी friends battery life and charging capacity के बारे में बात करते हैं। Realme 12 5G smartphone में आपको 5000 एम एच की बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी और सिमिलर बैटरी कैपेसिटी हमें realme P1 smartphone में भी देखने को मिल जाती है। तो बैटरी बैकअप आपको दोनों स्मार्टफोन में सेम देखने को मिलेगा, because processor भी दोनों स्मार्टफोन में सिक्स एन एम का देखने को मिलता है। और यहाँ पर आपको दोनों स्मार्टफोन के साथ 45 वोट की वाइड फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिलेगा। सो चार्जिंग स्पीड में भी आपको कोई भी डिफरेंस नहीं मिलने वाला है। लास्ट में कुछ अदर डिटेल्स के बारे में बात करें तो गाइज दोनों स्मार्टफोन में डुअल स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिलते हैं, तो आपको साउंड क्वालिटी दोनों स्मार्टफोन में सेम देखने को मिलेगी। इवन गाइज आपको दोनों स्मार्टफोन में कनेक्टिविटी के लिए वाईफाई सिक्स ब्लूटूथ वर्जन 5.2 का सपोर्ट देखने को मिलेगा। और दोनों स्मार्टफोन में गाइज 3.5 एम एम जैक देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन में आप मेमोरी को एक्सपेंड कर पाओगे, जो कि अच्छी चीज़ है। लेकिन फ्रेंड्स दोनों स्मार्टफोन में आपको एन एफ सी का सपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा। ओवरऑल गाइज कंक्लूजन के बारे में बात करें तो रिसेंटली Realme ने इंडियन मार्केट में Realme 12 5G smartphone को लॉन्च किया है। And I don't know guys Realme P1 smartphone इस स्मार्टफोन को डेफिनेटली किल करने वाला है, because friends इसकी प्राइस आपको काफ़ी कम देखने को मिलेगी और फीचर्स उससे बेटर देखने को मिलते हैं। सो आपके क्या ओपिनियन होते हैं दोनों स्मार्टफोन के रिगार्डिंग, कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। सो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। होपफुली आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और डेली ऐसे ही स्मार्टफोन से रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।